Welcome to my YouTube channel modern experiment YouTube channel में दोस्तों आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको डेकोरेशन लाइट रिपेयर करके बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर से ज़रूर करें। दोस्तों आप देख सकते हैं इस बल्ब में कौन कौन से पार्ट लगे होते हैं। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप एक डीसी मोटर गियर बॉक्स के साथ लगा होता है दोस्तों, जो हमारी एलईडी लाइट के ऊपर का कैप होता है उसे चलाने के लिए। दोस्तों उसके बाद यहाँ पे एक एलईडी लाइट लगी होती है और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें कुछ चार्जर के चार्जर चाहिए। दोस्तों चार्जर इसमें लगे होते हैं डीसी करंट देने के लिए। दोस्तों तो आज के इस वीडियो में हम आपको इस एलईडी बल्ब को पूरे रिपेयर करके बताने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले हमें इस डीसी मोटर को इस पार्ट में फिक्स कर देना है। तो चलिए दोस्तों हम इसमें इस डीसी मोटर को फिक्स करके बताएँगे। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आप दो पॉइंट दी हुई दी दी हुई है। तो इन दोनों पार्ट को हम इस मोटर के पार्ट में लगाएँगे। देख सकते हैं दोस्तों मोटर के अंदर भी दो पार्ट दिया हुआ है। देख सकते हैं दोस्तों जो हमारा मोटर है इसके अंदर बहुत ही प्रॉपर तरीके से सेट हो चुका है। देख सकते हैं दोस्तों। दोस्तों अब हमें इस कैप को इस एलईडी बल्ब के अंदर के कैप में लगा देना है। तो चलिए दोस्तों इस कैप को हम एलईडी बल्ब के अंदर के कैप में लगाएँगे। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इस कैप को एलईडी बल्ब के कैप पर बहुत ही अच्छे तरीके से लगा लिया है। दोस्तों हमें इन दोनों वायर को बाहर निकाल लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं ये वायर दोस्तों है जो जो हमारी मशीन है उसका वायर है और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों दूसरा वाला वायर जो हमारा मोटर है उसका वायर है। दोस्तों इन दोनों वायर को हमें बाहर के साइड निकाल लेना है। दोस्तों इसके बाद हमें इस एलईडी लाइट को इसके अंदर लगाना है। देख सकते हैं दोस्तों हमारी एलईडी लाइट बल्ब के अंदर लग चुकी है। दोस्तों अब हम इसे स्क्रू के माध्यम से टाइट कर लेंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं हम इस एलईडी बल्ब को भी स्क्रू के माध्यम से बहुत ही अच्छे तरीके से टाइट कर लिए हैं। दोस्तों जो हमारा वर्क है 80 परसेंट पूरा हो चुका है। दोस्तों अब हम इसकी वायरिंग को करना है।
दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे जो रेड कलर के लाइट है उसके अंदर दोस्तों जो हमारा मशीन का वायर आया हुआ है इसमें सोल्डिंग मार देंगे। दोस्तों उसके बाद हमें जो हमारा मोटर का जो वायर आया हुआ है उसे दोस्तों यहाँ पे थ्री थर्टी जहाँ पे लिखा हुआ है दोस्तों, इन दोनों पॉइंट पे सोल्डिंग मार देंगे। दोस्तों आप देख सकते हैं इन दोनों वायर को हमें जो हमारा मोटर का वायर है हमने सोल्डिंग आयरन की मदद से चिपका लिया है। दोस्तों अब हमें जो हमारी चार्जिंग मशीन है उसका वायर इन दोनों पॉइंट पर चिपका लेना है, प्लस और माइनस के पॉइंट पर दोस्तों चिपका लेना है। देख सकते हैं दोस्तों जो हमारी डेकोरेशन लाइट है बहुत ही अच्छे तरीके से वर्क कर रही है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर करें। दोस्तों बेल आइकन दबाना ना भूलें, जो हमारा वीडियो का नोटिफिकेशन हो सबसे पहले आप तक पहुंच जाए।